नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का पाथफाइंडर पर। आज से एग्जैक्टली दो साल पहले Bangladesh का जो सबसे बड़ा रिवर ब्रिज है, also popularly called as the Padma bridge, ये china के द्वारा क्लेम किया गया था कि ये उनके लिए एक बहुत ही सक्सेसफुल स्टोरी है जिसको कि उन्होंने Bangladesh में जाकर के तैयार किया है। लेकिन दोस्तों, आज वही वाला जो padma bridge है वो Bangladesh की इकोनॉमी के लिए एक इकोनॉमिक Disaster साबित हो रहा है। और यहाँ पर रिपोर्ट सामने आ रही है कि ये वाला जो padma bridge है, जो कि अपेरेंटली ये सोचकर बनाया गया था कि इवेंचुअली ये Bangladesh में सेल्फ फाइनेंसिंग करेगा, यानी कि ये खुद ही अपने आप में जो भी इसमें खर्चा आया है ये खुद ही इतनी कमाई कर देगा Bangladesh की इकोनॉमी के लिए कि इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। आज वही वाला Bangladesh का padma bridge Bangladesh में मनी मार्केट क्राइसिस को ट्रिगर कर रहा है, इन्फ्लेशन को ट्रिगर कर रहा है। बल्कि जो नई रिपोर्ट सामने आई है वो सीधा सीधा ये बोलती है कि इस एक padma bridge की वजह से सबसे पहले तो Bangladesh में फॉरेक्स क्राइसिस शुरू हो चुकी है, जिसमें कि जो बांग्लादेशी बैंक्स हैं वो भारी मात्रा में उन्होंने फॉरेन करेंसी को बोरो करना शुरू किया, सो that वो इसमें जो मशीनरी लगी है, रॉ मटेरियल्स लगे हैं और जो फॉरेन वर्कर्स लगे हैं उनकी तनख्वाहों को पे कर सकें। एंड because of this, क्योंकि फॉरेन करेंसी उनकी मार्केट से काफ़ी कम हो गई, उसके चलते Bangladesh में जो फॉरेक्स रिजर्व्स थे उसकी मात्रा काफ़ी गिर गई। एंड जब फॉरेक्स करेंसी यहाँ पे काफ़ी गिर गई तो इवेंचुअली बांग्लादेशी बैंकों के द्वारा लोकल पब्लिक से लोकल करेंसी को बोरो करना शुरू कर दिया, जिसकी वजह से क्या हुआ कि जो बांग्लादेशी बैंक्स थे वो भी बहुत ज़्यादा प्रेशर में आ गए एंड अल्टीमेटली जो लोकल करेंसी थी वो भी मार्केट में कम होना शुरू हो गई, जिसकी वजह से वहाँ पर जो उनकी लोकल करेंसी क्राइसिस है वो भी अब काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुकी है। बात करेंगे इस पूरी रिपोर्ट के बारे में जो कि फ़िलहाल सामने आई है, इस padma bridge की जो हिस्ट्री है वो भी आपको समझाऊंगा एंड कैसे ये आज padma bridge Bangladesh के लिए इकोनॉमिक Disaster बन चुका है उसको भी समझने का प्रयास करेंगे। आइए शुरू करते हैं मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। यदि आप लोग हमें फॉलो करना चाहते हैं, हमारे लेक्चर्स के अपडेट्स को प्राप्त करना चाहते हैं तो यहाँ पर दिए गए टेलीग्राम चैनल्स के माध्यम से ऐसा कर सकते हैं। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों बताना चाहूँगा कि अगर आपको अपनी Current Affairs की स्ट्रैटेजी को सिंप्लीफाई करना है तो हमारे द्वारा आयोजित किए गए इस फ्री वेबिनार में डेफिनेटली हिस्सा लीजिए। ये दोस्तों 24 अक्टूबर को शाम को 5 बजे हम लोग आपके लिए कंडक्ट कर रहे हैं। इसमें एनरोल करने का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। ऑल राइट, तो वेरी वेरी ब्रीफली मैं आपको padma bridge के बारे में बता दूं। इसको पद्मा मल्टीपर्पज ब्रिज भी कहा जाता है एंड जैसा इसका नाम है, ये गंगा नदी की जो मेन डिस्ट्रीब्यूटरी है पद्मा रिवर, बेसिकली उसी रिवर के ऊपर इस padma bridge को बनाया गया है। और ये एक बहुत ही ज़्यादा चैलेंजिंग प्रोजेक्ट था अगर हम लोग इंजीनियरिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें, बिकॉज जहां पर इसको तैयार किया गया है वहां पर पद्मा नदी की जो विड्थ है और जो डेप्थ है ये बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, लेकिन फिर भी इवेंचुअली इस ब्रिज को यहाँ पे तैयार किया गया एंड ये आज की घड़ी में Bangladesh का लॉन्गेस्ट ब्रिज है जो कि बेसिकली माना जाता है। नाउ कहा गया था कि ये वाला जो ब्रिज होगा ये Bangladesh के लिए एक सेल्फ फाइनेंसिंग प्रोजेक्ट बन जाएगा, बिकॉज इस ब्रिज की वजह से कहा गया था कि Bangladesh की जीडीपी में ऑलमोस्ट सवा परसेंट की बढ़त हमें देखने को मिल सकती है। लेकिन दोस्तों ऑन द कॉन्ट्ररी यही वाला जो padma bridge है जो कि अपेरेंटली china की मदद से बनाया गया था, ये वाला जो ब्रिज है ये आज Bangladesh के लिए एक बहुत ही ज़्यादा बड़ी मुसीबत बन चुका है। बल्कि जब इस ब्रिज को china ने क्लेम किया कि हमारे द्वारा बनाया गया है, बहुत सारे जियोपॉलिटिकल एक्सपर्ट्स ये कह रहे थे कि ये भारत के लिए एक बहुत बड़ा जियोपॉलिटिकल लॉस है, क्योंकि भारत के पड़ोसी देश में आकर के china ने इतना बड़ा मेगा इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट तैयार किया है। लेकिन आज दोस्तों कहानी कुछ और ही सामने आ रही है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ये खबर जो है आज मॉर्निंग में ही सामने आई है कि कैसे ये सेल्फ फाइनेंसिंग padma bridge की वजह से Bangladesh में मनी मार्केट क्राइसिस हो रही है, फॉरेक्स की क्राइसिस हो रही है, लोकल करेंसी की, एंड जिसकी वजह से Bangladesh में अब इन्फ्लेशन की प्रॉब्लम भी देखने को मिल रही है। Bangladesh का जो पीएसयू बैंक है अग्रानी बैंक, बेसिकली क्या हुआ, बहुत सारी पेमेंट्स थी जो कि इस अग्रानी बैंक को करनी थी। पेमेंट्स किस किस चीज़ के लिए, फॉर एग्जांपल कैपिटल मशीनरी के लिए, रॉ मटेरियल्स के लिए, फॉरेन लेबरर्स की तनख्वाहों को पे करने के लिए। इन्होंने क्या किया, इन्होंने भारी मात्रा में फॉरेन करेंसी को बेसिकली लोकल मार्केट से प्रोक्योर करना शुरू कर दिया। लेकिन प्रॉब्लम क्या हुई कि पेमेंट्स इतनी ज़्यादा थी, उतनी करेंसी इनको लोकल मार्केट से नहीं मिल पाई, जिसकी वजह से क्या हुआ कि जो Bangladesh की गवर्नमेंट थी वो जा पहुंचती है World Bank के पास, और World Bank यहाँ पे साफ-साफ बोल देता है कि Bangladesh में 2012 में मेजर करप्शन कंसर्न्स देखने को मिले थे, जिसकी वजह से हम लोग आपकी एक पैसे की मदद भी नहीं करने वाले हैं। एंड इवेंचुअली जब World Bank ने मना कर दिया, बांग्लादेशी सरकार को मजबूरन अपने फॉरेक्स रिजर्व्स में से ये वाली पेमेंट को बेसिकली करना पड़ा, बिकॉज पेमेंट अगर आप नहीं करते तो उसके ऊपर इंटरेस्ट पड़ना शुरू हो जाता। अब इसकी प्रॉब्लम क्या हुई कि ये वाला जो पैसा जब अग्रानी बैंक ने लोकल मार्केट से प्रोक्योर किया था, ये वाला पैसा 2013 में प्रोक्योर किया था। उस टाइम पर जो बांग्लादेशी टका और डॉलर का प्राइस था वो कुछ इस तरीके से चल रहा था 77.5, लेकिन तब से लेकर अब तक जो बांग्लादेशी टका है वो डॉलर की तुलना में बहुत ज़्यादा गिर चुका है। पिछले पाँच सालों में ही आप देखिए कितना ज़्यादा स्टीप डिक्लाइन देखने को मिला है, जिसकी वजह से जितनी पेमेंट Bangladesh पहले वो करती थी, अब आज की डेट में चूंकि डॉलर बहुत मजबूत हो चुका है तो बांग्लादेशी सरकार की जो पेंडिंग पेमेंट है ये बहुत ही ज़्यादा बढ़ चुकी है। अब इसी की वजह से क्या हुआ कि चूंकि आपको अपने ही फॉरेक्स रिजर्व्स में से पैसा निकाल के देना पड़ा। तो एक तरीके से Bangladesh में फॉरेक्स क्राइसिस जो है वो यहाँ पे स्टार्ट हो गई। आप लोग देखिए ये फॉरेक्स क्राइसिस जो यहाँ पे स्टार्ट हुई तो Bangladesh को अपने फॉरेक्स रिजर्व्स में से ऑलमोस्ट साढ़े सात बिलियन डॉलर का जो फॉरेक्स है वो निकालना पड़ा, जबकि उससे पिछले साल उन्होंने केवल साढ़े सात बिलियन डॉलर का फॉरेक्स ही मार्केट से परचेज किया था। यानी कि Bangladesh के फॉरेक्स रिजर्व्स जो कि एक समय पे 48 बिलियन डॉलर्स को टच कर चुके थे, ये कहानी जस्ट आज से दो तीन साल पहले की है, वो आज की डेट में गिरते गिराते केवल 19.4 बिलियन डॉलर्स पर आ चुके हैं। आप लोग देखिए ये खबर जस्ट लास्ट वीक की है कि Bangladesh के फॉरेक्स रिजर्व्स जो हैं वो अब बहुत ज़्यादा गिर चुके हैं। एंड ये बड़ी बात इसलिए बन जाती है because Bangladesh भी like many many developing countries बहुत ज़्यादा इंपोर्ट पे डिपेंडेंट है, पर्टिकुलरली फ्यूल के लिए, एनर्जी रिसोर्सेज के लिए। अच्छा, अब दूसरी बात, चूंकि ये डॉलर में बहुत ज़्यादा लोन को नहीं ले सकते थे तो इन्होंने नई तरकीब निकाली। गवर्नमेंट ने कहा कि अब हम लोग लोकल करेंसी में बोरो करना शुरू करेंगे ट्रेजरी बिल्स के माध्यम से, यानी कि गवर्नमेंट बॉन्ड्स को इशू करेंगे। लेकिन इसमें इन्होंने प्रॉब्लम क्या करी, इन्होंने गवर्नमेंट बॉन्ड्स को इशू करना शुरू किया सात से आठ परसेंट पे, जो कि इनके लिए बहुत ही महंगा पड़ा, because अगर ये वर्ल्ड बैंक से लोन लेते तो केवल वन परसेंट कॉस्ट पे इनको लोन यहाँ पे मिल जाता। लेकिन अब ये दो प्रॉब्लम्स की वजह से जो padma bridge था, जो कि एक टाइम पे खुद को सेल्फ फाइनेंस करने वाला ब्रिज था, वो आज सबसे बड़ी मुसीबत बन के रह, रह चुका है। और इसीलिए Bangladesh के भी जो इकोनॉमिस्ट हैं उनका ये कहना है कि चूंकि इसमें कोई भी जो मल्टीनेशनल डोनर एजेंसी इन्वॉल्व नहीं थी, उसकी वजह से चेक्स एंड बैलेंसेस को मेंटेन नहीं किया गया, जिसकी वजह से दोस्तों padma bridge जो है उसके ऊपर जो टोल लगाया हुआ है वो भी बहुत ज़्यादा है, जिसकी वजह से लोग उसको उतना यूज़ ही नहीं करते हैं। एंड चूंकि यहाँ पे कोई मल्टीनेशनल एजेंसी इन्वॉल्व नहीं थी तो जो कॉस्ट इसमें एस्टिमेट लगाई गई थी वो दस हज़ार करोड़ टका की लगाई गई थी, लेकिन जो फाइनल कॉस्ट आई थी वो ऑलमोस्ट thirty one thousand one hundred five crore टका की देखने को मिली, यानी कि ऑलमोस्ट तीन गुना बढ़ गई। ऑब्वियसली यहाँ पर क्लियर है कि ये वाला जो ब्रिज था वो कहीं ना कहीं इनको प्रॉब्लम तो करने ही वाला था। और अब ये सारी की सारी जो प्रॉब्लम चल रही है, एक तरफ local currency Bangladeshi banks basically market से निकाल रहे हैं, फॉरेक्स रिजर्व्स जो हैं वो Bangladesh की सरकार के पास कम होना शुरू हो गए हैं, जिसकी वजह से ये चेन इफेक्ट शुरू हो गया है। लोकल करेंसी चूंकि बांग्लादेशी बैंकों ने लोगों से लेना शुरू कर दिया है तो लोकल लिक्विडिटी काफ़ी कम हो गई है, जिसकी वजह से इन्फ्लेशन काफ़ी बढ़ गई है, इन्वेस्टमेंट भी अब देखने को नहीं मिल रही है। तो ये एक बहुत ही बड़ा ट्रैप बन गया है, बहुत ही गंदा लूप बन गया है, जिसमें से Bangladesh को अब निकलना बहुत ही मुश्किल होने वाला है। And this is all because of just this one bridge जो कि इन्होंने china की मदद से अपनी पद्मा रिवर के ऊपर तैयार किया है। एंड कहानी केवल यहाँ पे ख़त्म नहीं होती। अगर आप Bangladesh की इकोनॉमी को देखें तो उनका जो मेन स्टे था, जो उनकी टेक्सटाइल इंडस्ट्री थी, वहाँ पर भी प्रॉब्लम्स देखने को मिल रही हैं, क्योंकि जो बहुत सारे एक्सपोर्ट ऑर्डर्स हैं वो दोस्तों अब भारत को मिल रहे हैं। हमारे उत्तर प्रदेश में दस हज़ार करोड़ की इन्वेस्टमेंट की बातचीत चल रही है। रेमंड ने अनाउंस किया है कि वो अपनी फैक्ट्रीज को Bangladesh से निकालने वाले हैं। वहीं पर जो बड़े-बड़े ऑर्डर्स हैं वो वियतनाम और india को जा रहे हैं, Bangladesh को नहीं जा रहे हैं, उनके एक्सपोर्ट्स नीचे जा रहे हैं। और इसी की वजह से Bangladesh में जो वहाँ के रेडीमेड गारमेंट वर्कर्स हैं उनके द्वारा धरना प्रदर्शन शुरू कर दिया गया है, because उनको उनकी पगार नहीं मिल रही है और उनकी जो यहाँ पर रोजी रोटी है वो भी सही से काम नहीं कर रही है। सो ओवरऑल जो Bangladesh की इकोनॉमी है उसका भी जो संकट है वो अब हमें बेसिकली देखने को मिल रहा है। देखते हैं क्या होता है, आप लोग क्या सोचते हैं हमें डेफिनेटली बताएं कमेंट सेक्शन में। जाने से पहले दोस्तों बताना चाहूँगा, Unacademy के ऑफलाइन सेंटर्स नई दिल्ली के करोल बाग, नई दिल्ली के मुखर्जी नगर एवं उत्तर प्रदेश के Prayagraj और बिहार के पटना में आ चुके हैं, जहां पर दी हुई डेट्स के ऊपर आपके लिए जीएस बैचेस को शुरू किया जा रहा है। एंड जीएस बैचेस के साथ साथ आपको हमारे सेंटर्स में CSAT, essay writing classes, current affairs coverage और Test Series जैसी सेवाएं भी अवेलेबल करवाई जा रही हैं। कोई भी डाउट है, कोई भी क्वेरी है, आप लोग नीचे दिए गए फ़ोन नंबर्स पे फ़ोन कर सकते हैं या फिर हमारे सेंटर्स को एनी टाइम विजिट भी कर सकते हैं। फ्री स्टडी मटेरियल पाने के लिए हमारी नई ऐप को डाउनलोड कीजिए, इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे दिया गया है। Thank you so much for listening, stay tuned and.